नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के बीच में Difference क्या है, यानी कि अंतर क्या है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि सरकार ने दो बीमा योजना लॉन्च करी थी, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के नाम से। और दोस्तों, आप में से कई क्वेश्चन हमसे करते हैं, आप में से कई लोग हमसे सवाल पूछते हैं कि इन दोनों योजनाओं के बीच में अंतर क्या है, Difference क्या है, क्या आप दोनों योजना ले लें, क्या आपको सिर्फ एक ही योजना लेनी चाहिए। आप इस तरह के हमसे सवाल करते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे और आपके सारे डाउट क्लियर करने की हम कोशिश करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो सके और आप इन दोनों के बीच के अंतर को समझ सकें। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंदर जो आपको हर साल प्रीमियम देना पड़ता है, जो आपके Bank अकाउंट से जो पैसा कटता है वो है तीन सौ तीस रुपये, यानी कि जीवन ज्योति बीमा योजना में आपको हर साल तीन सौ तीस रुपये देने होते हैं। वहीं सुरक्षा बीमा योजना के अंदर आपको हर साल सिर्फ बारह रुपये प्रीमियम देना होता है। और इन दोनों ही योजनाओं को हर साल आपको रिन्यू कराना पड़ता है, क्योंकि ये योजना सिर्फ एक साल के लिए होती है और इसका जो टाइम पीरियड होता है वो एक जून से इकतीस मई तक का होता है। इकतीस मई के बाद अगर आप इसे रिन्यू नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी। ठीक है, अब इसमें दूसरा Difference क्या है, जीवन ज्योति बीमा योजना के अंदर अट्ठारह साल से पचास साल तक के व्यक्ति इस योजना में नामांकन करा सकते हैं, यानी कि इस योजना को ले सकते हैं। कम से कम अट्ठारह साल की एज होनी चाहिए और अधिकतम पचास साल की उम्र। अगर आप पचास साल तक कंटिन्यू इसमें प्रीमियम भरते हैं तो उसे आप पाँच साल तक और बढ़ा सकते हैं, यानी कि पचपन साल तक कर सकते हैं। इसी में सुरक्षा बीमा योजना के अंदर जो कम से कम उम्र है वो अट्ठारह साल और अधिकतम सत्तर साल तक की एज तक आप इसको ले सकते हैं, यानी कि इसमें नामांकन करा सकते हैं अठारह से सत्तर साल तक की उम्र तक। तीसरा इसमें जो मेन Difference है वो क्या है, जीवन ज्योति बीमा योजना के अंदर अगर किसी बीमा धारक की नेचुरल डेथ हो जाती है, किसी प्राकृतिक तरीके से अगर उनकी मृत्यु हो जाती है, किसी बीमारी की वजह से अगर मृत्यु हो जाती है, तो उस केस में बीमा धारक के परिवार वालों को दो लाख रुपए का दे दिए जाते हैं, दो लाख रुपए दे दिए जाते हैं। और वहीं सुरक्षा बीमा योजना के अंदर क्या होता है, अगर किसी बीमा धारक की दुर्घटना से, एक्सीडेंट से अगर मृत्यु हो जाती है तो उनके परिवार वालों को दो लाख रुपए दे दिए जाते हैं। या अगर किसी एक्सीडेंट की वजह से अगर बीमा धारक अपंग हो जाता है, परमानेंटली डिसेबिलिटी उनमें आ जाती है, किसी मतलब बिल्कुल ही वो खाट पे लग जाते हैं अगर आप कह सकते हैं, तो उस केस में भी उनके परिवार वालों को दो लाख रुपए दे दिए जाते हैं। तो मुख्यतः सिर्फ यही मेन Difference है इन दोनों योजनाओं के, और इसके अलावा इन दोनों में सेम ही फीचर हैं। इसके अंदर दोनों योजनाओं में आप पूछेंगे कि जमा पैसा मिलता है कि नहीं, तो इसमें जमा पैसा आपको नहीं मिलता, क्योंकि ये योजना सिर्फ एक साल की होती है, इसे आपको हर साल रिन्यू कराना होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप इसे रिन्यू नहीं कराएंगे और अगर अगले साल या जिस भी साल आपने इसको रिन्यू नहीं कराया या प्रीमियम नहीं दिया, अगर उस साल कोई हानि हो जाती है तो इसका लाभ आपके बीमा धारक को, बीमा धारक के परिवार वालों को नहीं मिल पाएगा। तो दोस्तों ये मुख्य इसमें Difference थे जो मैंने इस वीडियो में आपको बताए। तो उम्मीद करता हूँ आप इसको ठीक से समझ गए होंगे। तो यह वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको अच्छी लगी हो तो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपके स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।